मानवी की जोर जोर से चीखने की आवाजें आ रही थी। एकदम से उसकी टांगों को पकड़कर कोई खींचने लगा। बचाओ बचाओ, मुझे दर्द हो रहा है, मुझे छोड़ दो प्लीज। छोड़ दूं? वो भी तुझे? अरे तू तो मेरा बरसों पुराना शिकार है बहू। <laughs> और मानवी हवा में उठकर जोर से दरवाजे पर फेंकी जाती है। जैसे उसका सर बजता है वो चीख पड़ती है, आह, हेल्प मी! और चीखते हुए मानवी बिस्तर से धम करके नीचे आ गिरती है। ये देखकर उसकी माँ उसके पास आकर हंसती है। अरे मानवी, अभी से धीरज के सपने लेने लगी हो? हम्म, क्या सपने आ रहे थे? माँ तुम भी ना, कौन माँ अपनी बेटी को इस तरह छेड़ती है? हम छेड़ते हैं, हम तो दुनिया की सबसे अनोखी माँ हैं। माँ, मुझे धीरज से शादी नहीं करनी है, मेरा दिल बैठा जा रहा है। तू क्या पगला गई है? बिस्तर से गिर के चोट तो नहीं लगी कहीं दिमाग में? कल तेरी शादी है और आज तू ये ड्रामा कर रही है। ड्रामा धीरज की वजह से नहीं कर रही हूँ माँ, मुझे तो मेरी सास से दिक्कत है। अभी वो सपने में आकर मुझे मार रही थी। माँ, सास के नाम से तो मुझे बचपन से ही डर लगता है। <laughs> अरे अरे मेरी भोली बिटिया, ऐसा कुछ नहीं होगा। और बेटी को तो ब्याह करके जाना ही होता है। कामिनी जी तुझे मुझसे भी ज्यादा प्यार देंगी, देखना तुझे मेरी याद तक नहीं आएगी। कभी बात करने को फोन भी करूंगी तो कहेगी अभी सासू माँ के पास बैठने का समय है माँ, मैं बाद में बात करती हूँ। माँ तुम अब इमोशनल मत हो, तुम भी ना, तुम कहो तो मैं तुम्हारे एक इशारे से शादी करूंगी ही नहीं, बस एक इशारा तो कर दो। अरे माँ, क्यों ना हम धीरज को ब्याह कर इसी घर में ले आए? हट पगली, कुछ भी बोलती है। अरे माँ सच में, वो तो मेरा इतना दीवाना है, वो आ भी जाएगा यहाँ। अब ख्याली बातों से बाहर आ और कल की शादी की तैयारी कर। कामिनी जी का फोन आया था कि उन्हें शादी सिंपल ही रखनी है, तो मेहमान भी ज्यादा आ नहीं रहे हैं। देख फिर से कामिनी जी का ही फोन आ रहा है। बहन जी, आपको कहा था ना हमको बस एक जोड़े में ही बहू चाहिए। खबरदार जो आपने फालतू खर्चा किया तो कल आपके घर की रौनक हमारे घर में आ जाएगी। देखना मैं आपकी बेटी को पलकों पर बिठा कर रखूंगी। <laughs> जी जी जानती हूँ। अच्छा जी, बाय समदन जी। देख मानवी, कितनी भली औरत है ये, तू तो फिजूल ही डर रही है। पर न जाने क्यों मानवी के अंदर कामिनी को लेकर अजीब सा डर बैठा हुआ था। अगले दिन शादी होती है। धीरज मानवी को विदा करके अपने घर ले आता है। कामिनी पूजा की थाली लेकर मानवी के स्वागत में खड़ी थी। शांत मानवी शांत, ये भी तेरी माँ ही है, ये थोड़ी ना तुझे खा जाएगी। सीरियल्स में जैसी सास दिखाते हैं, जरूरी नहीं कि असल में भी वैसी सास मिले। सब ठीक है मानवी, सब ठीक है। आओ बेटा अंदर आओ। सासू माँ, पहले दाहिना पाँव रखूं या उल्टा? अरे बहू, पाँव चाहे कोई भी हो, बस कदम ठीक होने चाहिए। अंदर आओ। मानवी कामिनी की बात सुनकर एकदम रिलैक्स होती है और अंदर आती है। धीरज, कुछ देर बहू को आराम करने दे, उसे कमरा दिखा दे।
जा बहू, तू अंदर थोड़ी देर आराम कर ले, फिर साथ में डिनर करते हैं। सासू माँ, मैं भी मदद करूँ? ना ना, तुझे इन कामों के लिए थोड़ी ना ब्याह कर लाई हूँ। मुझे तो अपने बच्चों को अपने हाथ का बनाया खिलाने में आनंद आता है। जा बेटा, जा, तू आराम कर ले। मानवी के कांधे पर रखी सास नामक चिंता एकदम से दूर हो गई थी। वो कमरे में आकर दरवाज़ा बंद करती है और लंबी सांस लेती है। इससे ज़्यादा रिलैक्स तो मुझे कभी फील नहीं हुआ। माँ को फ़ोन करके बताती हूँ। मानवी अपनी माँ को फ़ोन करके पूरी बात बताती है। हाँ हाँ माँ, तुम सही थी। मैं तो बेफिजूल में ही सास को ड्रैकुला समझ बैठी थी, पर वो तो एंजल जैसी निकली। कहती है, बेटा, तुम आराम करो, ये घर के काम तुमसे थोड़ी ना करवाऊँगी। बस तो देखा ना, यूँ ही चिंता कर रही थी तू। प्रभु का नाम जपती रहे अब। अब तो मेरी मानवी की ज़िंदगी सेट है। <laughs> हाँ माँ, I am so happy. इतना तो मुझे धीरज से लव मैरिज करने की खुशी नहीं है। अपना घर छोड़कर आई हूँ, उस गम से ज़्यादा तो मुझे अच्छी सास मिलने की खुशी है। मानवी फ़ोन पर अपने दुल्हन की जेवर वगैरह निकालकर दुपट्टा हवा में लहराती हुई गुनगुनाती जा रही थी। <laughs> अब सो जाती हूँ। अब मेरी सास ने पंख दिए हैं तो थोड़ी उड़ान तो बनती है। और मानवी अपने में सारी चिंता त्याग कर मस्त फैलकर सो जाती है। मानवी के चेहरे पर बहुत शांत भाव थे। उधर कामिनी किचन में लगी हुई थी। तभी कुकर की सीटी ज़ोर से बजती है और कामिनी घड़ी की ओर देखती है। पंद्रह मिनट हो गई, अब तक तो बहू सो गई होगी, यानी अब आएगा असली मज़ा। <laughs> मानवी आराम से सो ही रही थी कि तभी उसे लगता है कि उसकी टांगों पर कोई स्पर्श है। वो गुदगुदी होने से कसमसा जाती है। फिर वो स्पर्श उसकी कमर को लगता है और धीरे धीरे उसे लगता है उसके बदन पर कुछ चल रहा है और वो रेंगते रेंगते उसकी गर्दन तक आ गया है। मानवी नींद भरी आँखों को खोलकर देखती है तो उसके सीने पर काला सांप फन फैलाए हुए बैठा था। ये देखकर मानवी की सांस वहीं अटक गई। ना वो नीचे आए ना ऊपर। सांप लगातार मानवी को देख रहा था और फुफकार रहा था। आखिर ये काम था किसका? क्या मानवी की सांस जितनी सरल दिखाई दे रही थी उतनी थी या नहीं? आपका क्या कहना है, बताइए। और आइए आगे देखते हैं। बचाओ! और वो हिम्मत करके सांप को हाथ से पकड़कर दूर फेंकती है और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर आती है। मानवी के कपड़े फैले हुए थे, सीने पर दुपट्टा नहीं था, शरीर पर कोई जेवर नहीं था।
क्या हुआ मानवी? ये तुम इस तरह चीखी क्यों?
कमरे में सांप था, वो ना मेरे ऊपर चल रहा था धीरज, यहाँ बैठा था मेरी छाती पर। किचन में खड़ी कामिनी मंद मंद मुस्कुराती हुई मानवी की सारी बातें सुन रही थी। Welcome to my home baby. <laughs> और कामिनी मानवी के पास आकर उसे सीने से लगाती है। आराम से बैठ बेटा, पहले शांत होकर पानी पियो, फिर बताओ क्या बात है। मानवी शांत होकर सारी बात बताती है।
हट पगली, इस इलाके में मच्छर तक नहीं है तो ये सांप जैसे जंगली जीव कहाँ से आएँगे? ज़रूर तुमने कोई सपना देखा होगा। दिन भर की थकान से ऐसे सपने आ जाते हैं। फिर शादी के मंत्र भी ऐसे ही थे कि सपने में तुमको शिव जी ने दर्शन दे दिए होंगे।
तुम्हें मज़ाक लग रहा है धीरज, तुम जानते हो मैं झूठ नहीं बोलती हूँ। चुप कर तू धीरज, अगर उसने सांप देखा था तो सांप ज़रूर होगा ना। तू ऐसे बहू का मज़ाक मत बना। जा, जाकर देख, कमरे में सच में कोई सांप तो नहीं है? अगर है तो फिर उसे पकड़ना ज़रूरी है। हम सबकी जान को खतरा। कामिनी का सपोर्ट मिलने से मानवी और पावरफुल फील कर रही थी। एक बहू को उसके ससुराल में और चाहिए क्या? बेसिक संस्कार तो इंडियन फैमिली में सभी अपनी बेटी को देते हैं, मगर ससुराल में सबसे तालमेल बिठाना ही चुनौती रहता है। मगर सबके साथ चुनौती का काम मानवी ने हँसते हँसते कर लिया था।
माँ, यहाँ तो कुछ भी नहीं है। खामखा पूरा घर सर पर उठा लिया तुमने।
ऐसा भी तो हो सकता है कि वो भाग गया हो।
अच्छा जी, सब खिड़की दरवाजे बंद थे तो भागा कहाँ से? अरे मेरी अम्मा, वहम था तुम्हारा। नागिन शो देखना बंद कर दो। ये एनिमे स्टोरीज की अतरंगी कहानियाँ हर वक्त जो तुम्हारे दिमाग में चलती रहती है ना, उसे कम करो।
अब तुम पर्सनल हो रहे हो धीरज। कोई बात नहीं मानवी बेटा, अगर वहम भी हुआ है तो कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी पर सासू माँ, वो मेरा वहम नहीं था, मैंने सच में सच में ही। कामिनी तुरंत मानवी को घूर कर देखती है और मानवी चुप हो जाती है। मुझे जिद पसंद नहीं है और घर में तुम्हारे ससुर जी भी हैं, तो सीने पर बिना कपड़े बाहर मत आया करो। पर अभी तो कोई नहीं था तो मैं बस और सांप को देखकर इतनी घबरा गई थी कि मुझे ध्यान ही नहीं रहा। I am sorry सासू माँ, मैं आगे से ध्यान रखूँगी। हम्म ठीक है ठीक है, अब जाओ अपने कमरे में सो जाओ, कल सुबह जल्दी भी तो उठना है। दोनों सोने जाने लगते हैं। धीरज, तुम नहीं, तुम बहू के साथ नहीं सोओगे। बहू, तुम कुछ दिन अकेली ही सोओगी, ऐसी हमारे यहाँ की प्रथा है। जाओ अब। मानवी कामिनी की बेरुखी देखकर थोड़ा सा उदास हो गई थी और वो अकेली ही कमरे में सोने चली जाती है। शायद वो सब मेरा वहम ही था, अगर सच में कुछ होता तो किसी को तो नजर आता। इतना बड़ा सांप जाएगा कहाँ? इसीलिए सासू माँ भी शायद थोड़ी अपसेट हो गई। आते ही कलेश मचा दिया तूने तो मानवी, पर पति पत्नी के साथ नहीं सोएगा, ये किस तरह की प्रथा है? और शादी से पहले तो धीरज ने मुझे अपने घर की ऐसी कोई प्रथा के बारे में बताया ही नहीं था। कल पूछती हूँ उससे। उधर कामिनी मस्त अपने बिस्तर पर लेटी हुई मंद मंद मुस्कुराती हुई पंखे को निहार रही थी। ये तो तेरा आज का पहला दिन था जो यादगार बन गया है ना? होगा भी क्यों नहीं, मेरे बेटे की शादी का दिन था आज, मगर ये आज की रात तुम्हारे लिए सबसे यादगार रात बनाने वाली हूँ बहू। <laughs> और कामिनी चुटकी बजाती है। चुटकी बजाते ही उस और सो रही मानवी के शरीर पर फिर से सांप रेंगने लगता है और मानवी हड़बड़ाकर तुरंत उठ जाती है। नहीं, इस बार मेरा वहम नहीं है, यहाँ कुछ था, कुछ तो था। मानवी जैसे ही बत्ती चालू करती है वहाँ कोई नहीं होता और वो फिर से सो जाती है और एक बार फिर से राउंड शुरू होता है। कामिनी जैसी चुटकी बजा रही थी तभी सांप आ जाता है और मानवी को सोने नहीं देता। यहाँ सांप है या नहीं? सोती हूँ तो तुरंत मेरे ऊपर आ जाता है। अरे मैंने सांप से शादी की है या अपने पति से? पति के साथ सोने के समय तो मेरे हिस्से में सांप आ रहा है, अब फिर सोने लगूंगी तो फिर आ जाएगा। और मानवी बिस्तर छोड़कर दरवाजे के पास उखड़ू बैठकर पूरी रात उल्लू की तरह जागती है। नींद से परेशान मानवी पूरी रात ठीक से सो नहीं सकी। जैसी वो सोने लगती उधर कामिनी की चुटकी बज जाती। अगले दिन मानवी के कमरे का दरवाजा खुलता है और वो दरवाजे के ठीक सामने फर्श पर सोती हुई मिलती है। उसे देखकर कामिनी मुस्कुराती है। अच्छा, तो कल की रात मेरी सोच से भी ज्यादा मजेदार रही है। ये तो बस शुरुआत है बेटा, अभी तो तुझे बस सांप दिखना शुरू हुआ है, पर मेरे असली जहर का तो तुझे अंदाजा भी नहीं है। कामिनी हाथ में थामा ठंडे पानी का ग्लास मानवी के ऊपर उड़ेल देती है और नींद में सो रही मानवी के ऊपर ठंडा पानी आकर गिरता है और वो हड़बड़ाकर उठ जाती है। ओह सॉरी बेटा, मुझे पता नहीं था तुम जमीन पर सो रही हो, मुझे तो ठोकर लगी और पानी तुम पर गिर गया। प्रणाम सासू माँ, वो मैं बस उठने वाली थी, कल ठीक से सो नहीं सकी थी। क्यों बेटा, और तुम जमीन पर क्यों सो रही थी? नहीं कुछ नहीं, सब ठीक था, बस कमर सीधी करने को सोई थी। सासू माँ, मुझे सुबह पहले कुछ खाने की आदत है, दवाई लेनी होती है, क्या मैं खा लूं? अरे बेटा, no more formality, this is now your home too. और मानवी फटाफट किचन से आ रही खुशबू की ओर खींची चली जाती है और तभी कामिनी उसके बीच में आ जाती है। आ, वो एक्चुअली बेटा मैं बताना भूल गई, हमारे यहाँ बिना नहाए किचन में नहीं आ सकते, जाओ पहले नहाओ। मानवी बेचारी सब बात बस फॉलो किए जा रही थी। तभी वो नहाकर अपने कमरे की खिड़की से देखती है तो उसे कामिनी एक सपेरे के साथ खड़ी नजर आती है, जिसके पिटारे में बहुत बड़ा काला सांप था। ये क्या, सासू माँ इस आदमी के साथ क्या कर रही है? आखिर इस घर में ये सब चल क्या रहा है? मानवी तो खुद से ही इस कामिनी सास नाम की नागिन के बिल में आ चुकी थी, पर क्या आप में से भी कोई है जो अपनी सास से तंग आ जाता है? मानवी कामिनी के पास उस सपेरे को खड़ा देखकर हैरान थी। कामिनी मुट्ठी में ढेर सारे पैसे दबाते हुए उसे देती है और सपेरे से सांप का पिटारा ले लेती है। मानवी देखकर काफी डर गई थी, ये सासू माँ जहरीले सांप के साथ आखिर क्या कर रही है? और मानवी कामिनी का पीछा करती है। कामिनी घर के अंदर घुसकर अपने घर में जाती है और सांप का पिटारा खोलकर उसे हाथ में थामती है। मानवी खिड़की में ये सब देख रही थी।
जैसे जैसे वो कामिनी की हरकतें देख रही थी, उसकी घिकी बनती जा रही थी। सासू माँ ने सांप को हाथ में क्यों उठाया है? तभी कामिनी सांप का फन अपने चेहरे के पास लाकर उसका मुंह चूम लेती है और जोर से हंसते हुए उसे अपने गले में डाल लेती है। अभी तो खेल शुरू हुआ है, तुम आ गए, बस मेरा काम अब और आसान हो गया। ये जो छम्मक छल्लो बहू उठाकर लाया है धीरज, अब ये गधे के सींग की तरह देखना कैसे भागेगी। मैं जैसा सोचती थी, मेरी सास तो उससे एकदम अलग निकली। इन्होंने तो मुझे डसने की पूरी तैयारी की हुई है। मुझे माँ को बताना ही होगा। मानवी कमरे में जाने लगती है। तभी उसने देखा कि कामिनी ने सांप फिर से पिटारे में डालने की बजाय मानवी के कमरे की ओर छोड़ दिया है। ये देखकर मानवी घबराकर अपनी माँ को फोन करती है। हाँ मेरी लाडो, कैसी है तू? माँ, वो मेरी सास एक जहरीली नागिन है। क्या? <laughs> तो फिर से एनिम स्टोरीज की कहानी तो नहीं देखने लगी है? बेटा, सास कभी नागिन हो सकती है भला? कल ही तो तू मुझे फोन करके कह रही थी कि तेरी सास बहुत अच्छी है, और फिर आज ये सब बकवास। सुन मानवी, अब वही तेरी माँ है। सास चाहे नागिन हो या नेवली, तुझे अब उसी की सेवा करनी है। मानवी की माँ मानवी की एक बात नहीं सुनती है और फोन रख देती है। मैं कैसे बताऊं माँ, कल तक तो सासू माँ अच्छी ही थी, जहर तो आज से उगलना शुरू किया है। न जाने मुझसे चाहती क्या है। मेरे कमरे में इतना बड़ा सांप है, मैं अंदर नहीं सो सकती हूँ। आज बाहर सोफे पर सो जाती हूँ। और रात में मानवी हॉल के सोफे पर सो जाती है। धीरज रात में जब कमरे से बाहर निकलता है तो मानवी को वहां सोता देखकर मौके का फायदा उठाकर रोमांस करना चाहता है। धीरज मानवी के पास जाकर उसकी गर्दन सहलाता है। मानवी उसके हाथ के टच होते ही जोर से चीखती है और धीरज का हाथ नाखून से नोच लेती है। बचाओ बचाओ, नागिन, सांप! सब लोग बाहर आते हैं। ये सब क्या हो रहा है?
तुम चीखी क्यों?
वो मुझे लगा मुझ पर सांप रेंग रहा है।
ओहो, रोज रोज सांप सांप सांप, आखिर कौन सा वहम पाल लिया है तुमने?
वहम में तो तुमने रखा है मुझे। तुम अपनी माँ से क्यों नहीं पूछते हो कि आखिर वो क्या चाहती है मुझसे, तुमसे और हमसे? न साथ सोने देती है ना ही अकेले।
मानवी, ये कोई तमीज है तुम्हारी?
कामिनी बेचारी बनते हुए बोलती है, बोल ले बहू बोल ले, अगर ये सब कहकर तेरे मन में जो बेचैनी चल रही है उसका हल निकलता है तो बोल ले। बहू, धीरज तुझे मेरी कसम लगे, अगर तूने बहू को कुछ भी कहा, सब मेरी ही गलती है। एक पति पत्नी को दूर करने वाली मैं कौन होती हूँ? जा धीरज, तू मानवी के पास जा। परिवार में ऐसी रीत का कोई काम नहीं जो अशांति लाए। कामिनी की नम आंखें थी और धीरज भी अपनी माँ की इमोशनल बातें सुनकर भावुक हो जाता है और उल्टा मानवी पर ही चिल्लाता है।
मिल गया चैन तुमको? तुमसे बस इतना ही मांगा था कि मेरा परिवार संभाल लेना। आखिर दिक्कत क्या हो रही है तुम्हें मानवी? माँ, तुम रो नहीं ना। मुझे नहीं है कोई जल्दी मानवी के करीब जाने की। जब तक मेरे परिवार के रीति रिवाज पूरे नहीं होंगे, हम दूर ही हैं।
और धीरज कामिनी के गले लगता है और कामिनी मुस्कुराकर मानवी की ओर आंख मारती है और आंख से आंसू छटकाकर इतरा कर कमरे में चली जाती है। मानवी और धीरज के बीच कुछ वक्त में ही प्यार की जगह ये दूरियाँ आकर खड़ी हो गई थी। कामिनी कमरे में जाती है तो उसका पति जोगी बिस्तर पर बैठा था। वो कामिनी का तेज भावों वाला चेहरा देखता है।
हो गई तुम शुरू, क्या करके आई हो अब?
कामिनी जोगी को पूरी बात बताती है और फिर धीरज ने मेरी साइड ली।
कर ही दिया ना आखिर तुमने कांड। अरे बेटे की शादी हुई है, उसे एंजॉय कराने की बजाय बेफिजूल बहू के पीछे पड़ रही हो। मज़े करने दो उनको भी, जब कोई रीति रिवाज है ही नहीं तो ये नाटक बंद कर दो कामिनी।
तुम चुप रहो, तुमको इतनी ही पड़ी है तो तुम भी अपना बिस्तर उठाकर बहू के बगल में ही डाल लो। और क्यों ना करूँ मैं ये सब? मेरी सास भी मुझे तंग किया करती थी तो मैं अपना बदला किससे लूँ? अब जाकर काबू लगा है जब मेरी खुद की बहू आई है। अब बनेगा saas bahu का असली ड्रामा।
पर इससे तुमको मिल क्या रहा है? अगर हमारा बेटा हमसे दूर हो गया तो?
ये क्या बकवास है? धीरज ऐसा कभी नहीं करेगा। हमेशा ही ये बहुएँ शादी करके घर में आती है और पाली पोसी हमारी इतनी बड़ी औलाद को चुरा कर ले जाती है। पर मैं तो मेरे धीरज को उसका चमचा नहीं बनने दूँगी। वो हमसे दूर तब जाएगा जब वो बहू के करीब जाएगा, और मेरे होते तो ये दीवार कभी हटेगी नहीं। <laughs> जब तक मेरी प्यारी बहू ये ना कह दे, सास हो तो मेरी सासू माँ जैसी, तब तक ये कामिनी इसे डसती रहेगी। <laughs> कामिनी को ऐसी बहू चाहिए थी जो उसकी ठोकरों में हमेशा रहे। काफ़ी औरतों की समस्याएँ होती है अपने बेटों को ट्रॉफी समझने की, और वो उसे बहू से जीतकर कांच के अंदर कैद करके रखना चाहती है और फिर कह देती है, बहुओं ने हमारा बेटा चुरा लिया। मानवी का मनोबल एकदम टूट गया था। एक के बाद एक तमाशे उसे उसके फैसले पर संदेह करने पर मजबूर करने लगे थे। हेलो माँ, मैंने ये शादी करके गलती कर दी शायद। मेरी सास ने मेरा जीना हराम कर दिया है। न खाने देती है, न सोने देती है। कुंडली मार के बैठी है ज़िंदगी पर। मानवी, तुझे वहाँ भेजने से पहले मैंने क्या वादा लिया था कि तू वहीं रहेगी और रिश्ते निभाने सीखेगी। भले ही तेरी सास जहरीली हो, मगर तू भी कुछ कम नहीं है। अब अपनी लड़ाई खुद लड़ना सीख। मानवी की माँ ने तो उसका साथ छोड़ दिया था और मानवी अगले दिन नई शुरुआत करने का फैसला करती है। सासू माँ कितना ही क्यों ना कड़वा बोल दे, मैं उफ भी नहीं करूँगी। और तभी कामिनी थाल में कपड़े सजाए मानवी के कमरे के दरवाजे पर आती है। मानवी बेटा, अरे मेरी सयानी बहुरिया, कितनी सुंदर लगती है इन सादे कपड़ों में भी। लेकिन आज मैं खास तेरे लिए महँगे और भारी कपड़े लेकर आई हूँ। इसे पहनकर तू धीरज को तो ललचा ही देगी। मानवी को कामिनी का पॉजिटिव नेचर पसंद आया और धीरज का ख्याल कर वो शर्मा उठी। आज तेरी मुँह दिखाई है बिटिया, मोहल्ले की औरतें आती ही होगी। अब फटाफट तैयार होकर परी जैसी बन जा, चल जल्दी कर। मानवी खुश होकर उसके पाँव छूने के लिए झुकती है तो कामिनी उसे गले से लगा लेती है और मंद ही मंद अपने बुरे इरादों को सोचकर हंसती है। <laughs> प्यार आ रहा है बहू को मुझ पर। कोई बात नहीं, अब जो होगा उसके बाद तो बहू, तू किसी भी तरह का प्यार संभाल। और मोहल्ले की आठ दस औरतें आकर हॉल में बैठ जाती है। मानवी भी हुस्न परी की तरह सज कर आई थी। धीरज जैसे ही मानवी का धुंधला चेहरा उसके लंबे घूंघट के पीछे से ताड़ता है, एक बार फिर से उसे अपना दिल दे बैठता है। मानवी सबके सामने आकर बैठ गई थी। लंबा घूंघट था, उसमें कामिनी आकर मानवी के घूंघट में झांकती है। अरे वाह, क्या लग रही हो तुम? थू थू, किसी की नज़र न लग जाए। और कामिनी मुस्कुराती हुई अपने कमरे में जाती है। उसके पास कांच का एक खाली बर्तन था, जिसकी ओर देखकर वो हंस रही थी। अरे कामिनी, क्या चाँद जैसी बहू लाई है तू तो? संस्कारों में भी तुझे फेल कर दिया इसने तो। वाह, मज़ा आ गया बिटिया। हाँ करेगी ये मुझे फेल। अब बस देखते जाओ। वन, टू, थ्री, और अब शुरू हुआ action. Yes, go baby go. और अचानक से मानवी के चीखने की ज़ोर से आवाज़ आई। कुछ चल रहा मेरे कपड़ों में, आ, आ, बचाओ! और संस्कारों वाली मानवी एक झटके में अपने सर से और सीने से दुपट्टा हटाकर उछलकर सोफे पर चलने लगती है और तो कभी अपना घाघरा हाथ से ऊँचा उठाकर कूदने लगती है। सब औरतें एक टक मानवी की हरकतों को देख रही थी बस। बड़ी बेशरम बहू है तेरी तो कामिनी। देख तो, इसे तो ये भी लिहाज नहीं है कि यहाँ इसका पति और ससुर भी है, फिर भी कपड़े उठाकर कूद फांद रही है। ये तो तेरे परिवार में मेल ही नहीं खा रही कामिनी। तू तो बहुत संस्कारी है और आज्ञाकारी बहुरिया थी अपनी सास की। याद है हम सबको, जब तू नई शादी करके आई थी तो एक फीट लंबा घूंघट करती थी और कमला घूंघट भी ऐसा जो सिर्फ़ सास के इशारे पर ही उठता था। इतना फॉलो करती थी बहुएँ अपनी सास को, और इसे देखो, हाँ, आजकल की लड़कियाँ भी अजीब आ रही हैं। कामिनी को तो मानवी की आलोचना और ऐसी बुराई सुनकर कलेजे में ठंडक मिल रही थी। आ सासू माँ, आप ऊपर पहुँचने से पहले मुझे भी ऐसे जलील करके मज़ा लेती थी ना। हाँ हाँ, आज मुझे ठंडक मिल रही है। <laughs> बहुत सही चीज़ है ये बहू नामक चिड़िया तो। अपने दिल की पूरी झल्लाहट, चिड़चिड़ाहट उसके ऊपर थोप दो, कूट लो, पीट लो और फिर सासू माँ होने की धौंस जमाकर उसका मुँह बंद कर दो। आहा, मज़ा ही आ गया। अरे राम जी, मुझे तू हर जन्म में सास ही बनाना। औरतें खरी खोटी सुनाकर जा चुकी थी और उधर खड़ा धीरज उछल कूद कर रही मानवी का हाथ पकड़कर ज़ोर से उसका हाथ पकड़ता है और एक चांटा लगा देता है, जिससे मानवी को झटका लगता है और वो जैसी ही गिरती है उसके शरीर से दो छिपकली निकलकर तेज़ी से भागती है। इसका मतलब मेरे कपड़ों में सासू माँ ने छिपकली छोड़ दी थी। इनके चलने की वजह से मेरी ये हालत हुई।
मानवी को देखकर दूर खड़ी कामिनी शैतानी हंसी हंस रही थी। वो उसे फिर से आंख मारती है। कितना सताएगी नागिन मुझे, जब मैं पसंद नहीं थी और इतना ही तड़पाना था तो फिर क्यों ब्याह करके लाई मेरा इस घर में? किसी कठपुतली से करा देती ना इस माँ के लाडले बेटे की शादी। मेरी जिंदगी क्यों बर्बाद करी तुमने? अरे कोई सुन रहा है? अरे आंटियां कहाँ गई अब सबकी सब? एक तमाशा आप लोगों ने किया, एक मैं करती हूँ। मानवी की आवाज सुनकर सब औरतें आती है और तमाशा देखने लगती है। अरे मैं तो संस्कार लेस हूँ, पर आपकी फेवरेट की भी तो बात सुन लो। आपकी ये कामिनी देवी एक नागिन है, नागिन, सास के भेष में नागिन, जिसका जन्म ही बस बहू को डसने के लिए हुआ है। अरे मिल क्या रहा है पागल औरत तुम्हें? एक असली नागिन में भी इतना जहर नहीं होता जितना तुम में इंसान होकर भी है। धीरज मानवी के मुंह से अपनी माँ को लेकर जब ये सब बातें सुनता है तो वो उसे चांटा जड़ देता है। ये देखकर मानवी इमोशनल हो जाती है और रोते हुए कमरे में भागकर दरवाजा बंद कर लेती है। औरतें भी बिना टिकट का तमाशा देखकर कामिनी का मजाक बनाकर हंसती हैं। शेर को मिला सवा शेर। <laughs> चलो रे, आज का दूरदर्शन पूरा हुआ, मजा ही आ गया। थैंक यू कामिनी, कल फिर बुलाना। <laughs> सब चली जाती हैं। कामिनी, धीरज, मानवी सबको जो कुछ हुआ उसका बुरा लगता है। <laughs> माँ, तूने जो वादा मांगा था अब मुझे तोड़ना होगा। हाँ, तोड़ना होगा। बस अब मैं आ रही हूँ, नहीं रहना मुझे यहाँ। और मानवी क्रोध में इमोशनल हो जाती है और उसके चेहरे का और आंखों का रंग बदलता है और वो एक असली नागिन में बदल जाती है और खिड़की के बाहर रेंग कर चली जाती है। कुछ देर के बाद धीरज और कामिनी कमरे का दरवाजा खोलते हैं तो अंदर कोई नहीं था। दोनों बस एक दूसरे का चेहरा देख रहे थे। अगर मानवी नागिन थी तो वो क्या चाह रही है और क्या छिपा रही है, और असली नागिन बहू और चंडाल नागिन जैसी सास में आगे क्या होने वाला है। मानवी को कमरे में ना पाकर कामिनी हैरान थी। अरे ये लड़की है या हवा? आखिर ये गई कहाँ? कामिनी अपने कमरे के अंदर आ जाती है। तभी उसे उसके बिस्तर पर काला सांप बैठा नजर आता है और कामिनी उसे देखकर हंसती है। <laughs> अरे तू यहाँ? लगता है तू मेरा दोस्त बन गया है। पर बाबू, तुझे यहाँ नहीं, उस मानवी के कमरे में जाना होगा। जाकर उसे डरा, और इतना डरा कि वो पगला कर मेरे कदमों में आ गिरे। पर सांप टस से मस नहीं होता है। अरे तू बात क्यों नहीं मान रहा? उस सपेरे ने तो कहा था कि तुझे जो करने को कहेंगे तू सब करेगा। चल जा यहाँ से, हट। पर जब सांप फिर से नहीं हिलता तो कामिनी उसे हाथ से पकड़ती है और बिस्तर से नीचे फेंकने लगती है। मगर सांप नीचे गिरने के बजाय कामिनी के हाथ पर ही कुंडली मारकर उसकी हड्डियां बिचुरने लगता है। आ, अरे ये क्या कर रहा है तू? आ, आ, अरे मुझसे किस बात का बदला ले रहा है? तभी उस काले सांप के मुंह से आवाज आती है, हेलो सासू माँ, मुझे पहचाना?
असल में वो सांप नहीं, काली नागिन थी, जो कि कामिनी की बहू मानवी ही थी। अब काबू में आई मेरी कामिनी सास तो तुझे तो अब मैं कभी नहीं छोड़ूँगी। कामिनी सांप के मुँह से अपनी बहू की जैसी आवाज़ सुनकर सहम गई थी और वो नागिन को झटक कर बाहर भागती है। बचाओ रे, ये क्या बला है, कोई बचाओ मुझे। और मानवी मौका पाकर बाहर आकर चुपचाप कोने में खड़ी होकर सारा तमाशा देखने लग जाती है।
माँ, क्या हुआ? तुम चिल्ला क्यों रही हो?
अरे तेरी बीवी तो नागिन है, नागिन! ये सुनकर धीरज और उसका बाप हंसने लगते हैं।
अरे तुम दोनों एक काम करो, डिसाइड कर लो कि नागिन तुम हो या ये।
और वो आहिस्ता से आकर उसके कानों में बोलता है,
ये सब क्या ड्रामा कर रही हो तुम? कहीं वो सपेरे से मंगाया पालतू सांप तो नहीं देख लिया? सब तुम्हारे मन का वहम होगा। अब अगर ज़्यादा तमाशा करोगी तो धीरज को शक हो जाएगा। उसे थोड़ी ही पता है कि असली जहर तो तुम में भरा है।
अरे क्या बात कर रहे हो जी, काहे का वहम? फन फैलाए मेरे सामने पट-पट जबान चला रही थी इसकी बीवी, और मैं झूठ बोल रही हूँ तो वो आखिर है कहाँ पर, नजर क्यों नहीं आ रही? और तभी मानवी अपने अंदाज में खांसती है। <laughs> सासू माँ, ये साढ़े पाँच फीट की लड़की तुमको नजर नहीं आ रही, मगर एक हाथ जितना सांप नजर आ गया। लोग सच ही कहते हैं, औरतें सास बनते ही पगला जाती है। धीरज, संभालो अपनी माँ को, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारी माँ ही नागिन का रूप ले ले। धीरज मानवी की बात सुनकर अपनी माँ को घूर कर देखता है और मानवी इतराते हुए कमरे में चली जाती है। आखिरकार मानवी ने ये वाली बाजी तो जीत ही ली थी। कामिनी ये देखकर चिढ़ गई थी, वो भी कमरे में चली जाती है। मेरी आँखें धोखा तो नहीं खा सकती, पर यह भी तो संभव है कि जिस तरह नागिन बनकर मैं अपनी बहू को डरा रही थी, वो सेम पैतरा मेरी बहू भी इस्तेमाल कर रही हो। ओह, तो ये बात है, फन का जवाब फन से और जहर का जवाब जहर से दिया जा रहा है। पर बहुरिया, आज तक इतिहास में कोई बहू सास से ना जीत सकी है, ना जीत सकेगी। <laughs> रात का समय होता है, सबके सोने के बाद कामिनी उठती है और मानवी के कमरे की ओर जाने लगती है, पर वहाँ कोई नहीं था। तभी उसे बाहर के दरवाजे बंद होने की आवाज सुनाई पड़ती है और वो उस ओर जाने लगती है। काली शॉल में उसे मानवी जंगल की ओर जाती नजर आती है और कामिनी भी वहाँ चली जाती है। कुछ दूर चल के मानवी गायब हो जाती है, पर कामिनी काले जंगल के बीचों बीच खड़ी थी। दूर से जंगली जानवरों की आवाज भी गूंज रही थी। ये सब सुनकर और देखकर कामिनी को थोड़ा डर तो लगने लगा था। आह, आलतू जलालतू, आई बला को टाल तू। नहीं कामिनी, डर मत, ये सब तो तुझे डराने के लिए कर रही है। ऐसे तो बहुत से जंगलों में तू धीरज के बापू के साथ हनीमून के लिए जा चुकी है। डरना नहीं है, डरना नहीं है। कामिनी की बात सुनते ही मानवी की हँसी की गूंज गूंजने लगती है। <laughs> हनीमून? अरे जालिमा, जब तो खुद बहुत बार जंगलों में हनीमून मनाकर मजे ले चुकी है, तो मेरी नई नवेली शादी के बीच कुंडली क्यों मारकर बैठी है? ऐसी क्या फैंटेसी है तेरी जो मेरे और मेरे पति के कमरे बिस्तर तक जुदा कर दिए? दुष्ट औरत! ये, ये आवाज कहाँ से आ रही है? ये, ये कौन है? और पलक झपकते ही एक विशाल काली नागिन का शरीर कामिनी के सामने रेंगता हुआ उसके पूरे बदन को जकड़ने लगता है। बचाओ, बचाओ, बचाओ कोई मुझे! कोई नहीं बचाने आएगा। आज बहू बदला लेगी अपनी जातियों का। जाति कैसी जाति? अरे मैं तो अपने बेटे के लिए एक सुंदर लड़की ब्याह कर लाई थी, पर तू तो नागिन निकली, जिंदा नागिन। धोखा किया है तूने हमसे। ये सुनते ही मानवी को अधिक क्रोध आ जाता है और वो अपनी जकड़ छोड़कर अलग हो जाती है और आधी नागिन और आधी मानवी में बदल जाती है। कामिनी मानवी का ये रूप देखकर हैरान खड़ी थी। क्या बोली तू? मैं हूँ नागिन? मैं? और तू? तू क्या दुष्ट पापिन औरत? एक माँ अपने बेटे की दुनिया संवरता देख खुश होती है, और तू, तुझे तो धीरज की दुनिया को सर्कस बनाकर मजा आ रहा है। धीरज बहू के साथ सोएगा नहीं, उसके साथ खाएगा नहीं, प्यार नहीं करेगा, कहीं जाएगा नहीं। अरे अगर सब कुछ तुझे ही डिसाइड करना था री सास, तो तू क्यों ब्याह कर लाई मुझे? एक रबड़ की गुड़िया ले आती चुनरी ओढ़ाकर, वो तो जवाब भी नहीं देती तुझे। और जब बच्चे करने होते तो मॉल से जाकर गुड्डा गुड्डी भी खरीद लेती। लड़की, तू अब ज्यादा बोल रही है। चुप तू, चुप, एकदम चुप। आज तुम सासू माँ कुछ नहीं बोलोगी। इससे पहले कि मेरी बहू नागिन है का प्रचार कल जाकर पूरे मोहल्ले में करो, ये जान ले कि तू कितनी जहरीली नागिन है। अरे नागिन रूप तो मेरा है, पर लक्षण सारे तुझ में है। बहू घर का सब काम करेगी, खाना भी बचा कुचा खाएगी, हिटलर की तरह हुक्म भी चलाऊंगी इस पर, और लात भी मारूंगी तो बहू लात भी खा लेगी। और बेटा, बेटा तो ममास बॉय है, उसके आगे तो इसके ऐसे नाटक है जैसे मेरी बीवी का ध्यान मेरी माँ से ज्यादा कोई रखता ही नहीं है। ममता के आंचल को आंख पर बांधकर अंधा कर दिया तुमने धीरज को। हाँ तो तू क्या चाहती है कि मेरा बेटा बांट लूं तुझसे? अरे ओ सापिन, मोटी बुद्धि, रिश्तों में कभी बंटवारे नहीं होते हैं, रिश्तों में तो केवल सुख दुख बढ़ते हैं। वो तो आज भी तेरा ही बेटा है, पर मेरा पति है। पति यानी हम सफर, जिसके साथ मैं गम बांट सकूं। अगर मेरी सास मुझे भी बेटी बनाकर रखती तो मैं तो उसके साथ भी गम बांटती ना। पर तुम्हें प्लानिंग प्लॉटिंग करने से फुर्सत नहीं है। जब से इस घर में आई हूँ बेवकूफ बन रही हूँ। हर चीज में तेरा जहर घुला हुआ है। अरे इतना जहर लाती कहाँ से हो तुम? <laughs> बोल बोल, लगता है जो मैं तुझे तड़पाना चाह रही थी उस काम में मुझे सफलता तो मिल गई है। अच्छा लग रहा है। और तड़प तू। मेरी सास भी मुझे ऐसी टॉर्चर किया करती थी, और अब किसी ना किसी को तो इस रीत को आगे बढ़ाना ही होगा। हम्म, इस जुल्मी सास बनने में सुकून है। <laughs> हाँ हूँ मैं नागिन से भी जहरीली। तू मेरा कुछ बिगाड़ेगी क्या? बता, बोल। <laughs> मानवी कामिनी के ऐसे ढीठ बर्ताव से झल्ला उठती है और अपनी जहरीली जीभ कामिनी के माथे पर मारकर उसे डस लेती है। पल भर में कामिनी की हँसी शांत हो जाती है और वो वहीं गिर जाती है। कामिनी को मारकर मानवी के चेहरे पर आनंद का भाव था। वो पलटकर घर देखती है, पर वहाँ फिर कभी न लौटने का फैसला करके अपने मायके आ जाती है। मानवी की माँ दरवाज़ा खोलती है और मानवी को खड़ा देखकर हैरान हो जाती है। मानवी, तू इतनी रात को यहाँ? सब ठीक तो है ना? कुछ गलत तो नहीं हुआ? बोल मानवी। मानवी अंदर आती है और ज़ोर से हंसती है। <laughs> माँ माँ माँ, मैंने धरती का उद्धार कर दिया है। एक नागिन सास का जहर निकाल आई सारा। और मानवी हँसते हुए अपनी माँ को सारी बात बताती है और बताते बताते खूब इमोशनल हो जाती है। मुझे और धीरज को भी नज़दीक नहीं आने देती थी माँ। बहुत तंग किया करती थी। कहती थी कि मैं सास हूँ, ये सब करना उसका हक है। मुझे नहीं चाहिए ऐसी सास माँ। मुझे नहीं चाहिए कोई ससुराल। मुझे तेरे पास रहना है। और मानवी रोते हुए अपनी माँ के गले लगने लगती है। तभी उसकी माँ उसका हाथ पकड़कर उसे जोरदार चाटा लगाती है और उसे भयंकर डांटती है। ये क्या किया तूने? बेवकूफ़ लड़की, अपनी सास को मार डाला? अरे, तुझमें दिमाग है या सिर्फ़ नागिन का जहर? जानती है, मैं किस लिए तुझे कहती थी कि कोई बात नहीं बेटा, यही तेरा परिवार है। इसका आनंद ले और सेवा कर। किस लिए माँ? क्योंकि ये चीज़ मुझे नहीं नसीब हुई थी। ससुराल का होना, एक सास का होना कैसा लगता है, मैंने कुछ नहीं देखा था। मैंने तो कभी महसूस ही नहीं किया था कि किसी का बहू होना कैसा लगता है। मगर मैं चाहती थी कि मेरी बेटी को सब कुछ मिले। वो जाने कि सास की डांट माँ की डांट से तीखी ज़रूर होती है, मगर शायद वो आप में सलीका लाने के लिए होती है। पर माँ, वो तुम जैसी बिल्कुल नहीं थी। वो तो गुंडी टाइप सास थी। तेरे पास सास थी ना, बस वही काफ़ी है। जानती है, सास का होना परिवार का सबसे मज़बूत पिलर के मिलने जैसा है, जिसमें लगता है कि अभी मुखिया का हाथ सर पर है। कुछ भी होगा तो वो संभाल लेगी। अच्छी बुरी सास का मिलना भाग्य की बात है, पर सास का मिलना ही सौभाग्य है। बेटा, ये क्या किया तूने? तुझ में और उसमें फ़र्क ही क्या रहा? मानवी को अपनी गलती का एहसास हो गया था और वो अपनी माँ के साथ मिलकर उसे सुधारना चाहती थी। दोनों माँ बेटी जंगल लौटती है और वहाँ ज़मीन पर पड़े कामिनी के नीले शरीर को उठाकर घर ले जाते हैं और छिपकर कमरे की खिड़की से अंदर लाकर बिस्तर पर लेटाते हैं। फिर दोनों नागिनें मिलकर कामिनी के शरीर का सारा जहर चूस कर उसे ठीक कर देती है। कामिनी को होश आता है और वो दो नागिनों को देखकर डर उठती है। नहीं, मुझे मत मारो, मैं मैं आपसे अपना मुँह बंद ही रखूँगी, मुझे मत मारो। ये देखकर मानवी कामिनी के आगे हाथ जोड़ती है और रोकर माफ़ी मांगती है। सासू माँ, मुझे माफ़ कर दो। आज तक मैंने भी आपसे बदले की भावना से और तंग करने की भावना से ही रिश्ता निभाया था। कभी तालमेल बिठाने की कोशिश ही नहीं की।
पर अब ऐसा नहीं होगा। मेरे पास मेरी सास है, वही काफी है। आपको अगर मैं स्वीकार हूँ तो ये मानवी नागिन होकर भी अपना सारा विष त्याग देगी। कामिनी का दिल मानवी की बातों से पिघल गया था। वो उसका सर सहलाती है और माफी मांगती है। सच में एक सास बनना क्या होता है, ये भी मुझे किसी से कॉपी करना पड़े तो लानत है मुझ पर। इससे अच्छा होगा कि मैं अपने मन की सुनूं, और मेरा मन अब बोल रहा है कि मेरी बहू सबसे बेस्ट है और हम दोनों को ही हम दोनों अब स्वीकार है। कामिनी मानवी की माँ से भी माफी मांगती है और दोनों समधन गले लगती है। कमरा खुलता है और सब बाहर खड़े थे। अंदर से कामिनी मानवी का हाथ पकड़कर बाहर आती है।
अरे धीरज, मैं क्या सपना देख रहा हूँ क्या? दिन में तो ये दोनों एक दूसरे को नागिन कह रही थी।
ए जी, हम दोनों ही अब अपना जहर त्याग चुके हैं। अब ये मेरी बहू है और धीरज, आज से तुम दोनों एक साथ ही रहोगे। सासू माँ शुक्रिया। सब गले लगते हैं और इस तरह एक जहरीला रिश्ता मिठास के साथ जुड़ जाता है। ऐसे ही अलग अलग एंगल वाली कहानियां देखने के लिए देखते रहिए एनिम स्टोरी।